Hello everyone, welcome to Step Up Academy. I am Ruchi Upadhyay, your chemistry mentor. और जो आज का हमारा टॉपिक है that is occurrence of carbon. Class tenth chemistry का ये फोर्थ चैप्टर चल रहा है carbon and its compound. इसमें हम पढ़ने वाले हैं आज occurrence of carbon और बेसिक्स मैंने carbon के पहले अपने लास्ट वीडियो में समझाया हुआ है कि carbon जिसका सिंबल होता है सी, जिसका एटॉमिक नंबर होता है सिक्स, यदि हम इसके एटॉमिक वेट की बात करें तो ट्वेल्व होता है। Carbon के थ्री आइसोटोप्स होते हैं C twelve, C thirteen and C fourteen. And इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बात करें तो टू फोर, सो फोर इसकी वैलेंसी होती है। तो इस तरीके से मैंने इसके बेसिक्स बताए थे लास्ट वीडियो में, आप प्लेलिस्ट में जाकर ज़रूर देख लीजिएगा, समझ लीजिएगा। आज हम बात करने वाले हैं क्या, आज हम बात करने वाले हैं occurrence of carbon में किसके बारे में, कि carbon जो है वो किस किस फॉर्म में पाया जाता है और कैसे इसका occurrence हुआ। तो यहाँ पर आप देखिए बच्चों लिखा है carbon occurrence in nature in free state as element as well as in combined state in the form of compound and other elements. मतलब carbon आपको फ्री स्टेट में भी दिख रहा है और कंबाइंड फॉर्म में भी मिलता है। ये दोनों ही स्टेट में अपने को क्या है, carbon दिखता है। Free state and combined state, मतलब दोनों ही फॉर्म में है carbon, ये ध्यान रखिएगा नेचर में। अब हम बात यदि करते हैं कि कैसे क्या फ्री स्टेट में है या हम बात करते हैं कि कंबाइंड स्टेट में है तो किस किस फॉर्म में है, ये भी आपको पता होना चाहिए। तो यदि हम बात करें तो ये बहुत ही स्मॉल अमाउंट में होता है carbon, ठीक है ना, जबकि वो एक है क्या, नॉन मेटल है। 0.02% में ही है देखा जाए तो। अर्थ क्रस्ट की यदि बात की जाए और इसकी जो रैंक है ऑर्डर में देखा जाए तो सेवनटीन्थ रैंक है, लिखा है it's rank 17 in the order of abundance in earth crust. Clear है। और नेचर में यदि हम बात करते हैं तो नेचर में जो आ, आ, carbon है वो फ्री स्टेट में रहता है as well as combined state में भी पाया जाता है। और फ्री स्टेट की बात की जाए तो आपको पता है कोल का नाम सुना है आपने, डायमंड, ग्रेफाइट एंड फुलरीन्स, इसके बारे में आपने सुना हुआ है। लेकिन कंबाइंड फॉर्म में यदि हम बात करें तो कंबाइंड फॉर्म में यहाँ से ज़्यादा ईजिली कंबाइंड फॉर्म में पाया जाता है, लाइक मिनरल्स, कार्बोनेट्स जो होते हैं, इसके अलावा ऑक्साइड्स ऑफ carbon भी हैं, ऑर्गेनिक compounds हैं उसमें भी कंबाइंड फॉर्म में, पेट्रोलियम एंड नेचुरल गैसेस हैं उसमें भी देखा जाए तो ये क्या है, कंबाइंड फॉर्म में है, नेचुरल वाटर में है, ऑल लिविंग थिंग्स में है, ठीक है। तो यहाँ पर इतने जो नाम आ रहे हैं बच्चों, ये सारे के सारे फॉर्म में क्या मिलते हैं, ये कंबाइंड फॉर्म में मिलते हैं। और फ्री स्टेट में आपको पता है कि इसके एलोट्रॉपिक फॉर्म जो रहता है, डायमंड है, ग्रेफाइट है, ये सब फॉर्म आप जानते हैं, इस फॉर्म में मिलता है। तो carbon की यदि हम occurrence की बात करें तो ये क्या है, अगर जो होता है स्मॉल अमाउंट में रहता है और इसका स्मॉल अमाउंट क्या है, 0.02% में ही है ये अर्थ क्रस्ट में। और हम बात करते हैं यदि तो उसकी सेवनटीन्थ रैंक है, और ये कौन सी रैंक है, ऑर्डर ऑफ अबंडेंस की बात करें बच्चों इन अर्थ क्रस्ट, तो इसकी क्या होती है, सेवनटीन्थ रैंक होती है। और यदि हम देखें कि फ्री स्टेट में, तो फ्री स्टेट में स्पेशली जो अकर करता है फ्री स्टेट में होता है। और कैसे डायमंड, ग्रेफाइट, फॉलरीन्स, कोल, इनके बारे में भी मैं आपको पढ़ाऊंगी भी, डायमंड, ग्रेफाइट एंड फॉलरीन्स के बारे में, क्योंकि ये एलोट्रॉपिक फॉर्म ऑफ carbon है, तो इन फॉर्म में पाए जाते हैं। लेकिन कंबाइंड स्टेट में ये बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं बच्चों, है ना। और ये कंबाइंड स्टेट पूरा दिख रहा है आपको, मिनरल कार्बोनेट्स, फिर ऑक्साइड्स ऑफ carbon जैसे लाइक सी ओ टू हो गया, सी ओ हो गया, हम जानते ही हैं। ऑर्गेनिक compounds के बारे में हम अभी पढ़ने ही वाले हैं, जिसमें जित मैक्सिमम में आपको carbon compounds दिखाई पड़ेंगे, है ना। तो carbon स्पेशली इस पे क्या रहता है, पाया जाता है। तो carbon के compounds में ऑर्गेनिक compounds बहुत सारे होते हैं, उन सब के बारे में भी डिस्कस करने वाले हैं। पेट्रोलियम एंड नेचुरल गैसेस, इसमें भी यदि बात करें तो क्या है, carbon कंबाइंड फॉर्म में दिखाई पड़ता है। नेचुरल वाटर में भी carbon हमारा क्या है, कंबाइंड फॉर्म में है, नेचुरल में ध्यान रखिएगा, कंबाइंड फॉर्म में। एंड ऑल लिविंग थिंग्स में भी कहीं ना कहीं पाया जाता है। यदि आप कहेंगे कि मैडम ऐसे कैसे ऑल लिविंग थिंग्स में पाया जाता है, तो carbon in the form of carbohydrate, protein, कहीं ना कहीं सब में ये किसी ना किसी सब्स्टिट्यूट के फॉर्म में पाया जाता है। इसलिए हम देखते हैं तो carbon के जो occurrence की बात करें तो ये फ्री एंड कंबाइंड दोनों ही फॉर्म में पाया जा रहा है। और दोनों ही फॉर्म में यदि ये पाया जा रहा है तो दोनों ही फॉर्म में इसकी एक अपनी अलग-अलग इम्पॉर्टेंस है। जो हमारा ये चैप्टर है बच्चों, ये है carbon and its compound, इसके स्पेशली compounds के बारे में ही हम क्या है पढ़ने वाले हैं। तो हमें carbon की जनरल जनरल चीज़ों को जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अभी मैं आगे लेकर आने वाली हूँ बॉन्डिंग ऑफ carbon क्या होता है, या यदि हम बात करते हैं versatile नेचर भी carbon का होता है, वो कैसा होता है। बहुत सारे छोटे पॉइंट हैं जो हमें पता होने ज़रूरी है carbon के बारे में, क्योंकि हम जब carbon के बेसिक्स को अच्छे तरीके से जान जाएंगे तब हम एडवांस में आएंगे तो हमें कहीं भी कंफ्यूजन नहीं आएगा। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको ये occurrence of carbon समझ में आ गया होगा कि जो हमारा carbon है वो फ्री स्टेट में तो पाया जाता है, as well as combined form में भी पाया जाता है। हर जगह कहीं ना कहीं आपको carbon तो दिख ही रहा है, जबकि देखा जाए तो ये बहुत ही कम क्वांटिटी में होता है, बहुत ही कम अमाउंट में होता है। और रैंक देखी जाए अबंडेंस इन अर्थ क्रस्ट की बात की तो सेवनटीन्थ रैंक होती है बच्चों को। इसके बावजूद भी देखा जाए तो carbon क्या है, देखा जाए तो बहुत कम है, लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही इसेंशियल है, ठीक है ना। चाहे वो लिविंग ऑर्गेनिज्म हो उनकी बात की जाए, चाहे जितने भी केमिकल इंडस्ट्रीज हो, हर जगह कंपाउंड के फॉर्म में, ऑर्गेनिक कंपाउंड के फॉर्म में, पेट्रोलियम प्रोडक्ट में भी बात की जाए, गैसेस में, हर जगह carbon का एक अपना रोल है बच्चों। तो carbon के occurrence आपको अच्छे तरीके से समझ में आ चुका होगा। अब नेक्स्ट वीडियो में मैं लेकर आने वाली हूँ बॉन्डिंग ऑफ carbon. ये छोटे छोटे पॉइंट को तरीके से समझ लीजिए, बिकॉज उसके बाद जो आने वाले हैं बड़े पॉइंट, फिर वो उस पर आपको बिल्कुल भी टफ नहीं लगेगा, ये आपको ध्यान रखना है। तो हमारा आज का ये टॉपिक खत्म हुआ, that is occurrence of carbon. छोटा सा था, स्वीट सा था, लेकिन समझना बहुत ज़रूरी है। तो basic of carbon मेरा फर्स्ट था, उसको पहले पढ़ लीजिएगा, एंड देन उसके बाद आप देखिएगा क्या occurrence of carbon. तो सब आपको एक एक करके समझ में आते जाएंगे। लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन को क्लिक करके ज़रूर रखिए कि मेरे नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको राइट टाइम पे मिल जाए। Thanks for watching this, bye bye.